नमस्कार दोस्तों, VLE society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक सी एस सी VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, या फिर आप अपना CSC 3.0 के भीतर एक नया जनसेवा केंद्र वगैरह खोलना चाहते हैं, तो आप सभी दोस्तों के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, एक बहुत अच्छी खबर है कि अब जितने भी ग्राम पंचायत हैं वहाँ पे एक एक ग्राम पंचायत में दो दो VLEs को डिस्ट्रिक्ट पोर्टल दिया जाएगा और इसके साथ में जो VLE का कमीशन रहेगा वो भी बढ़ा दिया गया है, पहले से बहुत ज़्यादा दो गुना नहीं तीन गुने कर दिया गया है उसको। तो कितना क्या अब VLE को कमीशन मिलेगा और कैसे एक गांव में ये दो जनसेवा केंद्र वाला जो अप्रूवल है डिस्ट्रिक्ट का CSC 3.0 के भीतर कैसे मिलेगा, उसके ऊपर पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ, रजिस्ट्रेशन से अप्रूवल तक का प्रोसेस। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ बाकी दोस्तों को पहुंचाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक VLE society मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है, यहाँ से भी आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी दोस्तों अगर आपको C S C UP district portal का रजिस्ट्रेशन के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो इसके लिए गूगल पे आके जाके सर्च कर लेना है C S C E district UP, ठीक है। इतना लिख के जैसे ही सर्च करोगे तो ऊपर से तीसरे नंबर पे देखो C S C E district portal registration कैसे करें का लिंक मिल जाएगा, जिसमें मैंने ए टू जेड पूरा इन्फॉर्मेशन बता रखा है कि किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है और अगर कोई दिक्कत आती है तो कहाँ कांटेक्ट करना है और क्या कैसे चीज़ें चलेंगी। आपके यहाँ पे सी एस सी को काम नहीं मिला है तो रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिल जाएगी। प्लस आपका id आने के बाद आपको क्या करना है ये सारी चीज़ें भी बता रखी हैं, लिंक भी दे रखा है वीडियो डिस्क्रिप्शन में, जहां से जाके ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो। लेकिन अभी दोस्तों बात करते हैं आज की जो लेटेस्ट अपडेट है उसके ऊपर कि हर ग्राम पंचायत में खुलेंगे दो जनसेवा केंद्र, 4.5 नए लोगों को मिलेगा रोजगार, ठीक है। इस पे आने से पहले एक चीज़ और बता देता हूं दोस्तों, आजकल अगर आप एक सी एस सी VLE हो तो व्हाट्सएप के माध्यम से बहुत बड़ा फ्रॉड चल रहा है, उसके बारे में मैंने कल लास्ट वीडियो में कवर किया था, लिंक भी दे दिया है, वहां से जाके आप पढ़ सकते हो कि कैसे आप व्हाट्सएप पे चल रहे हैं, इन फ्रॉड से सेफ रह सकते हो, ठीक है। तो अभी दोस्तों जैसे कि आपने देखा ये व्हाट्सएप वाला, उसके बाद आते हैं यहाँ पे अब हर ग्राम पंचायत में खुलेंगे दो जनसेवा केंद्र। तो यहाँ पे लिखा हुआ है अब हर गांव या दस हज़ार की आबादी पर जनसेवा केंद्र खुलेंगे। स्थानीय स्तर पर युवाओं को रोजगार देकर आत्मनिर्भर बनाने और अधिकतम लोगों को सरकार की योजनाओं के प्रति जागरूक करने के लिए योगी सरकार ने यह फैसला लिया है। इसके तहत कुल 1.5 लाख जनसेवा केंद्र खोलने का लक्ष्य रखा गया है। इससे करीब 4.5 लाख लोगों को स्थानीय रोजगार प्राप्त होगा। यही नहीं, एक से अधिक केंद्र होने के नाते इनमें होने वाली प्रतिस्पर्धा से इनकी सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार होगा, ठीक है। तो बहुत सारे VLEs को ये सुन के अच्छा नहीं लगा होगा कि एक गांव में अब दो दो जनसेवा केंद्र हो जाएगा, लेकिन दोस्तों इससे आपका नुकसान कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा इससे होने वाला है, क्योंकि मान चलिए अगर आप पुराना VLE हो तो आप यहाँ पे दो रहेगा सर्विस, तो वहाँ पे आप सर्विस सुधारोगे अपना, ताकि लोग और ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास आने की कोशिश करेगा। प्लस अगर आप नया VLE बनने जा रहे हो तो वहाँ पे हो सकता है जो पहले से है वो अच्छे से काम ना कर रहा हो, आप अच्छा मेहनत से काम करोगे तो नए कस्टमर आपको ज़्यादा मिलने के चांसेस हैं, यानी कि लोगों में प्रतिस्पर्धा होगी एक दूसरे से आगे निकलने की, ठीक है। तो ये कंपटीशन जहाँ पे होता है वहाँ पे सुधार भी अच्छे होते हैं और प्रॉफिट भी, बिजनेस वही निकलता है जहाँ पे जो मार्केट होती है, जैसे आपने देखा होगा शहरों में एक पूरा पूरा शहर एक ही चीज़ की मार्केट होती है, एक पूरा जो मतलब एरिया होता है वहाँ पे पार्टिकुलर एक ही चीज़ हर दुकान पे बिक रही होती है और सभी को बिजनेस मिलता है। तो ऐसे ही करके ज़्यादा दुकानें खुलने से, जैसे आप एक गांव में देखते हो कि चार पाँच से राशन की दुकानें होती हैं इस तरीके से, लेकिन सबको बिजनेस मिलता है। तो वैसे ही ये भी होने वाला है और इसके भीतर भी आपको इस चीज़ को लेकर बिल्कुल भी निगेटिव सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लोग सरकार की योजनाओं के बारे में जागरूक होंगे तो उसका लाभ भी लेंगे। जनसेवा केंद्र संचालक को देय शुल्क बढ़ाकर बीस रुपये से तीस रुपये कर दिया गया है, ठीक है। इसी क्रम में केंद्र संचालक को प्रति ट्रांजैक्शन अब चार रुपये की जगह ग्यारह रुपये मिलेंगे। कहने का मतलब अभी तक आपको जिस ट्रांजैक्शन पे केवल चार रुपये मिला करते थे, अब आपको उसका लगभग तीन गुना यानी कि आपको ग्यारह रुपये मिलेगा। आपको अभी चार मिलता था, चार का दो गुना करेंगे तो आठ हो जाएगा। इस तरीके से लगभग ग्यारह रुपये आपको मिलेगा एक फॉर्म पे कमीशन, जो अभी तक चार ही रुपये मिलता था लीगली। और इससे जो जनसेवा केंद्र VLE रहेगा उसको भी कुछ ना कुछ इनकम हो जाया करेगा, क्योंकि अगर आप सोचो चार रुपये के हिसाब से अगर दस फॉर्म वो अपडेट करता है तो उसको चालीस रुपये मिलता था, ठीक है। लेकिन अभी ग्यारह मिलेगा तो समथिंग उससे एक सौ दस रुपये कमीशन वो अर्जित करेगा सिर्फ एक सर्विस से। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ पॉजिटिव यहाँ पे काम हुआ है। और इसी के साथ इन केंद्रों का कार्यालय तीन वर्ष का होगा, यानी कि ये जो भी अभी केंद्र रजिस्टर्ड किए जा रहे हैं इनका कार्यकाल जो होगा तीन वर्षों के लिए होगा। और ई डिस्ट्रिक्ट गवर्नेंस सोसाइटी और ई डिस्ट्रिक्ट सर्विस प्रोवाइडर संस्थाओं की आपसी सहमति से इसे दो वर्ष तक और बढ़ाया जा सकेगा, ठीक है। कहने का मतलब अभी ये तीन साल के लिए ही है एग्रीमेंट, लेकिन इसको दो साल और एक्सटेंड किया जा सकता है, यानी कि इसको पाँच साल तक किया जा सकता है। ई डिस्ट्रिक्ट पोर्टल के माध्यम से ले सकते हैं कौन कौन सी सेवाओं का लाभ, उसके ऊपर मैंने एक पूरा डिटेल लिस्ट आपको दिया था, बट अभी यहाँ पे लिखा हुआ है। मालूम हो कि प्रदेश के तकरीबन हर ग्राम पंचायत या दस हज़ार की आबादी पर एक जनसेवा केंद्र या स्थानीय स्तर पर रोजी रोजगार के साथ शासन की योजनाओं के बारे में जागरूक करने के लिए जरिया बना हुआ है। इसके जरिए शासन के पैंतीस विभागों की दो सौ अट्ठावन शासकीय सेवाओं को लाभ हो रहा है। निजी रूप से कोई भी व्यक्ति ई डिस्ट्रिक्ट पोर्टल के माध्यम से अपने Internet से माध्यम से इन सेवाओं का लाभ ले सकता है, ठीक है। कहने का मतलब आपको इन सेवाओं में कैसे काम करना है, कौन-कौन सी सेवाएं अवेलेबल हैं, इसको लेकर मैंने एक लिस्ट आपको पहले भी दी थी, अभी मैं बताया दे रहा हूँ। नीचे दिए गए लिंक पे जाओगे तो वहाँ पे आपको all available service on C S C district portal का लिस्ट मिल जाएगा, जहां से आप देख सकते हो कि कौन-कौन सी सर्विसेज आपके यहाँ पे चल सकती हैं, किसमें कितना कमीशन मिलेगा और कैसे काम करना है, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये पूरा का पूरा अपडेट आपको समझ में आ गया होगा, और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करने के साथ सभी दोस्तों में जरूर पहुँचाना। मिलता है ऐसा किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय।